हेलो दोस्तों, मैं हूं सुदीपन रॉय और Medicine Sir डॉट कॉम के एक नया फ्रेश वीडियो में आप सबका स्वागत है। इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों को जान लेना चाहिए कि इस वीडियो में हम लोग जिस मेडिसिन के बारे में बात करेंगे वो सिर्फ एजुकेशनल पर्पस के लिए बनाया गया है। कोई भी मेडिसिन या फिर हेल्थ केयर प्रोडक्ट को इस्तेमाल करने से पहले आप लोगों को अपने डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो आज हम लोग बात करेंगे एक बहुत ही इंपॉर्टेंट मेडिसिन के बारे में। इस मेडिसिन को Diabetic Kidney Disease के ट्रीटमेंट करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस बीमारी को डायबिटिक नेफ्रोपैथी भी कहा जाता है। तो इस मेडिसिन के बारे में जानने से पहले हम लोग Diabetic Kidney Disease के बारे में भी थोड़ा बहुत जान लेते हैं। Diabetic Kidney Disease एक तरह का किडनी का बीमारी है जो कि टाइप वन और टाइप टू दोनों तरह की डायबिटीज के कारण हो सकता है। हम लोगों के बॉडी में जो किडनी होता है वो बेसिकली एक फिल्टर की तरह काम करता है, मतलब कि हम लोगों के ब्लड में जो इंपॉर्टेंट मटेरियल्स होता है उसे फिल्टर कर लेता है और बाकी जो वेस्ट मटेरियल्स होता है उसे यूरिन मतलब कि मूत्र बना के बॉडी से निकल देता है। ब्लड शुगर लेवल बहुत ज्यादा बढ़ जाने के कारण किडनी के अंदर जो रक्त वाहिका होता है वो डैमेज होने लगता है। तब हम लोगों का किडनी ठीक तरह से काम नहीं कर पाता, अच्छे तरह से ब्लड को फिल्टर नहीं कर पाता और धीरे धीरे किडनी डैमेज भी हो सकता है। तो चलिए अब हम लोग इस मेडिसिन के बारे में जान लेते हैं। इस मेडिसिन का नाम है Nefrosave Tablet. इस टैबलेट को इंडिया मार्केट में मैन्युफैक्चर करता है Fortis India labs private limited. तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन की कॉम्पोजिशन के बारे में। तो इस मेडिसिन में रहता है taurine 500 mg and acetylcysteine 150 mg। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के Uses के बारे में, मतलब इस मेडिसिन को कौन से रोग के ट्रीटमेंट के लिए इस्तेमाल किया जाता है उसके बारे में। तो पहले ही हम लोगों ने बताया कि इस मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है Diabetic Kidney Disease मतलब कि डायबिटिक नेफ्रोपैथी के ट्रीटमेंट करने के लिए। उसके साथ साथ इस मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है एक्सरे करने की टाइम जो रेडियो कॉन्ट्रास्ट एजेंट इस्तेमाल किया जाता है उसे इस्तेमाल करने के कारण किडनी में जो डैमेज मतलब कि इंजुरी होता है उसे भी ट्रीटमेंट करने के लिए इस मेडिसिन को इस्तेमाल किया जाता है। उसके साथ साथ इस मेडिसिन को क्रोनिक रेनल इनसफिशिएंसी की ट्रीटमेंट करने के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं मेडिसिन कैसे काम करता है उसके बारे में। इस मेडिसिन में रहता है Taurine. Taurine एक एमाइनो सल्फोनिक एसिड है। ये जाके लिपिड मेटाबॉलिज्म को बढ़ा देता है। लिपिड मेटाबॉलिज्म को बढ़ाने के साथ साथ ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करने के लिए मदद करता है। उसके साथ साथ इसमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टीज भी होता है, इसलिए ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करके ये मेडिसिन डैमेज किडनी सेल मतलब कि इंजुरी हो चुका है ऐसे किडनी सेल को इंप्रूव करने के लिए मदद करता है। उसके साथ साथ इस मेडिसिन में रहता है एसिटाइलसिस्टीन। ये एक एंटीऑक्सीडेंट होता है। ये जाके ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करता है और किडनी सेल को रिकवर करने के लिए मदद करता है और किडनी को अच्छे तरह से काम करने के लिए हेल्प करता है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के Side effects के बारे में। इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से जी मिचलाना, या फिर उल्टी आ जाना, बुखार, डायरिया, पेट में दर्द, स्किन में रैश जैसे प्रॉब्लम दिखाई दे सकता है। तो चलिए अब हम लोग जान लेते हैं इस मेडिसिन के वार्निंग के बारे में, मतलब कुछ चेतावनी के बारे में, कब आपको मेडिसिन इस्तेमाल करना चाहिए, कब आपको मेडिसिन नहीं इस्तेमाल करना चाहिए, ये सब चीज के बारे में। अगर आप प्रेग्नेंट है तब इस मेडिसिन को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर बहुत ज्यादा जरूरत हो तो डॉक्टर के साथ कंसल्ट करने के बाद इस मेडिसिन को इस्तेमाल कीजिए। अगर आप अपने बच्चों को दूध पिला रहे हैं तब इस मेडिसिन को इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, लेकिन अगर बहुत ज्यादा जरूरत हो तो डॉक्टर के साथ कंसल्ट करने के बाद ही आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको गैस्ट्रिक अल्सर का प्रॉब्लम है तब इस मेडिसिन को बहुत ज्यादा चेतावनी के साथ इस्तेमाल करना चाहिए और इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले डॉक्टर के साथ कंसल्ट करना बहुत ज्यादा जरूरी है। अगर आपको किसी भी तरह का लीवर का रोग है तब इस मेडिसिन को बहुत ज्यादा चेतावनी के साथ इस्तेमाल करना जरूरी है। डॉक्टर के साथ कंसल्ट कीजिए, फिर आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल कीजिए। इस मेडिसिन के बारे में और भी ज्यादा जानकारी लेने के लिए आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Medicine Sir नाम का एक लिंक मिल जाएगा, वहां पे जाके क्लिक करके इस मेडिसिन के बारे में और भी ज्यादा डिटेल में आप लोग जान सकते हैं। और अल्टीमेटली इस वीडियो को खत्म करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि इस मेडिसिन को इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर या फिर फार्मासिस्ट के साथ जरूर कंसल्ट करें, फिर आप इस मेडिसिन को इस्तेमाल करें। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपके मन में कोई भी क्वेश्चन हो तो वो हमें कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। उसके साथ साथ इस वीडियो को शेयर करें उन लोगों के साथ जिसको इस मेडिसिन के बारे में जानकारी लेना जरूरी है। साथ साथ इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ऐसे इंपॉर्टेंट हेल्थ और मेडिसिन रिलेटेड वीडियोस के लिए। Thank you very much for watching, bye.